आप चाहते हैं कि जित्ते भी हमारे politicians हैं उनके बच्चे आर्मी में जाए आप क्यादेगे मेरा बेटा कारगिल युद्ध में शहीद हो गए कैप्टन मंग भार्दवास लेकिन मैं अपने बेटे और पोते किसी को भी आर्मी में जाना बिल्कुल पसंद नहीं करूंगी और जाने भी देना नहीं चाहते हैं ठीक है जो आर्मी की हालात है इतनी खरागोच भी कारगिल युद्ध की जो अभी वो मनाया जा रहा है उनके बाद जूते तक नहीं थे आर्मी में पहाड़ों में चड़ने के लिए जवन जवन ऑफिसरों को पहाड़ों पे चढ़ाया गया है किसलिये मारे गए जिनकी ट्रैनिंग भी पूरी नहीं है क्यों कारगिल युद में भेजए गए बच्चे वह माये नहीं थी चिन्हान ने खाल पार के अपने ऑफिसर बनाए थे क्यों नहीं पैनिंग देदे के भेज़े गए सरकार में अपने बच्छे जाते नहीं है और बाकी बच्छों को मरवा दें ले जाकर क्यों कौन सी खुशी मना रहे हैं अब यह दूते थे उनके पैरों में आई से बजने के दे कुछ था उनके पास बंदोबस्त यूनिफॉर्म तक पूजी नहीं थी आर्मी के पास कहा रहती है सरकार फिरुस के बाद आप पताई यह सरकार जो चूंचों लोग आर्मी में जाएंगे मैं तक ती एक को भी आर्मी में नहीं जाना चाहिए और मेरे स्कूल के अंदर चास्तों बच्चे पासा उटाते हैं ट्वेल्स से एक भी बच्चा जामानी चातना आर्मी के अंदर एक में नहीं के तक हम आर्मी में जाएंगे क्यों नहीं आर्मी के सरकार फिक बंदोबस्त करते हैं बिलाज जखर में ऑपरेशन पर जाने से तीन दिन पहले मुझसे मुलाकात थी एक दिन वो मेरे पास बैठा हुआ था और मुस्करा के बोला मान जी आपको कैसी मौत अच्छी लगती है जैना का बेटा मौत भी किसी को अच्छी लगती है कहते हैं नहीं मान जी मैं वैसे ही पूछ रहा हूँ फिर एक दम खड़ा हो गया और गेट की तरह मुलकर का मान जी फर्ज करें आप इदर ही बैठी हूँ ये गेट खुले और दो आफसर आगे आगे आएं और आपके पास आखे सुरूट करें और आपको कहें मान जी आपको बहुत बहुत मुबारिको आपका बेटा शहीर हो गया है तो आपको कैसे लगेगा और जब वो ये कहेंगे कि हम आपके बेटे की लाश फाकिस्तानी पच्छ महलुपेट कर रहे हैं मैंने उसे का बेटा कैसी बाके बाते गड़े हैं Operation को जाने से पहले मुझे बोला कि माँजी मेरे लिए दुआ करें मैंने का बेटा मैन अनका तुम्हे उस दिन Ὄजमा के स्गेप कर गया था जिस दिन तुमने खाकि भुब्धी पहनी थी फिर प्यता है कि माँजी मेरे लिए लिए इसकी दूआ करें मेरे बेटे का उप्रेशन बहुत ही मुश्किला उप्रेशन था प्योचार का उप्रेशन मेरा बेटा अपने पचास फाईउं को लेके चल पड़ा और प्योचार की एक चोटी जिसका नाम बिज़वनो सर है उसको फता करने के लिए आगे ही बढ़ता चला गया दस गेंटे की मुशक्त के बाद वो वहाँ पहुंचा और उसने वो चोटी फता की अपने अपचाज साथियों के साथ ये वो जगह थी जहां कई दिनों से पाक्त होड रुकी हुई थी और दैशत गर्द उन्हें आगे नहीं बढ़ने दे रहे थी मेरे बेटे ने वो चोटी सर की उस पर पाकिस्तानी पर्चम लेराया और आज उस चोटी का नाम कैप्टन विलाल शहीत के मख़़ बिलाल जफर रखना के है विलाल चोटी रहतीं जुन्या का चाहिए गुई इंशादा जब तक पाकिस्तान काईम है बिलाल का नाम सिंदा रही बिलाल को आखरी अपनी खौईश पूरी करनी थी वो आगे बड़ता चला गया के अचानक एक चुपे हुए दैशत गर्ड ने गोला उसके सीमें बेदागा और बिलाल शादो ने हस्ते हुए अपनी जान मुल्क की खातर कुर्बान कर दी बिलाल शादो शादो की खबर सुनी तो मेरा सर फकर से बिलंड हो गया मैंने अस्मान की तो देखा और का पाक परवर दुगार तेरा लाख लाख शुकर मेरे शादो बेटे की आखरी खौईश दी बिलाल हमेशा कहता था मान जी गोली मेरा कुछ नहीं बिगा लेगी मेरी तरह की हजारों माएं यहां बैठी हैं मैं उनको सिर्फ इतना कहना चाती हूँ आप वह सर रखें हिम्मत से काम लें एक बिलाल नहीं हमारे पास हजारों बिलाल है अल्ला ताला से दूआ है कि वो हर माँ को एक बिलाल दे और जिस वाक एक बिलाल की जगह दास हजार बिलाल सर पे कफंद बंदे सरहाग की तरफ दोड़ पढ़ेंगे देशनगर तो क्या दुनिया की कोई ताकत में रोक सकेगी यह अधियर सलाम पर पर दो तो करते रहेंगे देखिए इस जंग में एक साइट जो है वो कहती हमें मौत चाहिए दूसरी साइट कहती हमें जिन्दगी चाहिए पाकिस्तानी फाजी मरने के लिए तयार है क्योंकि उसका जेनियन बिलीव है शहादत में कि असली जिन्दगी शुरुई मौत के बाद होती है यह इंदोस्तान फाज का तो नहीं है तो जब आप किसी पाकिस्तानी फाज फाजी को मारते हैं उसके घर में तो लोग खुश होते हैं